Cancer code book, the cancer code का हिंदी में सारांश, audiobook के लिए। लेखक, doctor Jason Fung. The cancer code में डॉक्टर Jason fung ने cancer के विज्ञान को विस्तार से समझाया है और इसके इलाज में आधुनिक चिकित्सा की भूमिका पर चर्चा की है। यह किताब cancer के इतिहास, इसके कारणों और भविष्य में इसके इलाज के नए रास्तों को दर्शाती है। एक, cancer क्या है? Cancer कोशिकाओं के अनियंत्रित विभाजन से होने वाली बीमारी है, जिसमें शरीर की कोशिकाएँ सामान्य तरीके से काम नहीं करती और तेजी से बढ़ने लगती हैं। Cancer एक ट्यूमर के रूप में शुरू होता है और बाद में शरीर के अन्य हिस्सों में फैल सकता है। उदाहरण, एक व्यक्ति के फेफड़ों में कोशिकाओं की असामान्य वृद्धि से फेफड़ों का cancer हो सकता है, जो बाद में अन्य अंगों तक फैल सकता है। तो cancer के कारण। डॉ। फंग ने cancer के कारणों पर चर्चा करते हुए बताया कि यह सिर्फ अनुवांशिक परिवर्तन, जेनेटिक म्यूटेशंस के कारण नहीं होता है। इसमें जीवन शैली और पर्यावरणीय कारकों का भी बहुत बड़ा योगदान है। खराब आहार, धूम्रपान और अल्कोहल जैसी आदतें cancer के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। उदाहरण, धूम्रपान से फेफड़ों का cancer होने का खतरा बढ़ता है और अत्यधिक प्रोसेस्ड खाद्य पदार्थ खाने से आंतों का cancer होने का खतरा बढ़ सकता है। तीन, cancer की पुरानी और नई समझ। फंग ने बताया कि पारंपरिक दृष्टिकोण cancer को केवल एक अनुवांशिक बीमारी के रूप में देखते थे, लेकिन अब वैज्ञानिक इसे एक जटिल प्रणाली के रूप में समझने लगे हैं, जो कोशिका और पर्यावरण के बीच के इंटरैक्शन पर आधारित है। अब यह देखा जा रहा है कि cancer शरीर की कोशिकाओं के वातावरण में हुए बदलावों के कारण भी उत्पन्न हो सकता है। उदाहरण, पहले माना जाता था कि cancer पूरी तरह से अनुवांशिक होता है, लेकिन अब यह माना जाता है कि आहार, तनाव और प्रदूषण जैसे बाहरी कारक भी इसमें योगदान देते हैं। चार, cancer का इलाज, पारंपरिक और आधुनिक दृष्टिकोण। Cancer के पारंपरिक इलाजों जैसे सर्जरी, कीमोथेरेपी और रेडिएशन का उपयोग किया जाता रहा है, लेकिन इनके साथ कई दुष्प्रभाव भी होते हैं। डॉ। फंग ने बताया कि फास्टिंग, उपवास और कम कार्बोहाइड्रेट वाले आहार जैसे नए तरीकों से cancer की वृद्धि को नियंत्रित किया जा सकता है। उदाहरण, इंटरमिटेंट फास्टिंग, आंतरायिक उपवास से शरीर में इंसुलिन की मात्रा को नियंत्रित किया जा सकता है, जिससे cancer कोशिकाओं के विकास को धीमा किया जा सकता है। पाँच, भविष्य के cancer उपचार। किताब में immunotherapy, immunotherapy जैसे उभरते उपचारों पर भी ध्यान दिया गया है, जो शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली को cancer से लड़ने के लिए तैयार करते हैं। लेखक का मानना है कि भविष्य में cancer के इलाज को अधिक व्यक्तिगत और सटीक बनाया जा सकेगा।
उदाहरण, immunotherapy एक ऐसी तकनीक है जिसमें शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली को cancer कोशिकाओं से लड़ने के लिए प्रशिक्षित किया जाता है, जिससे शरीर की स्वस्थ कोशिकाएं नुकसान से बची रहती हैं। कुल मिलाकर संदेश, cancer एक जटिल बीमारी है जिसे केवल जेनेटिक म्यूटेशन के नजरिए से नहीं देखा जा सकता। हमारी जीवन शैली, आहार और पर्यावरण भी cancer के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। cancer के इलाज के लिए पारंपरिक चिकित्सा के साथ साथ नए उपचार दृष्टिकोणों को अपनाने की आवश्यकता है। उदाहरण, स्वस्थ आहार, शारीरिक गतिविधि और उपवास जैसी आदतों से cancer के खतरे को कम किया जा सकता है और cancer के विकास को रोका जा सकता है। निष्कर्ष, डॉक्टर फंक की यह किताब cancer को एक नए दृष्टिकोण से समझने और इसके इलाज के लिए नए रास्ते खोजने की प्रेरणा देती है।